दोस्तों नमस्कार, आज हम बात करने वाले हैं आपसे EPS 95 pension के हवाले। जो भी update निकल के आया, जो कुछ भी अभी तक प्रोसेस हुआ है, वो मैंने आपको कल के वीडियो में जो है फेसबुक के माध्यम से जो EPS पेंशनर्स हैं उनकी जो रिएक्शंस और प्रतिक्रियाएं आ रही हैं वो मैंने आपको दिखाया। आज उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए मैं आपको दूसरे जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वो है ट्विटर, उसके माध्यम से जो लोगों का रिएक्शन है, जो लोगों का आक्रोश है, वो मैं आपको आज दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों बिना लेट किए आइए शुरू करते हैं, जानते हैं कि लोगों का रिएक्शन क्या आ रहा है सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म है ट्विटर के हवाले। जैसा कि मैं आपको पहले स्टार्ट करता हूँ, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। तो आप स्टार्टिंग से अगर हम देखना चाहेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं EPFO ने कुछ यहाँ पर पोस्ट किया था मंथली pension ऑफ मेंबर्स, और इसके ऊपर जो सबसे पहला रिएक्शन गया हुआ है EPS पेंशनर्स गोविंद जी है, उन, उन्होंने लिखा हुआ है कि let me know the action taken by EPFO and ministry of labour and higher pension after the two decisions given by apex court in favour of EPS pensioner. जी हाँ, तो उन्होंने जैसा कि आप देख सकते हैं उन्होंने अपनी बात को सोशल मीडिया के हवाले लिखा हुआ है, उन्होंने बात रखा हुआ है, EPFO से पूछ रहे हैं सीधे कि आप हमें बताइए कि आप EPFO और मिनिस्ट्री ऑफ लेबर ने क्या एक्शन लिया हुआ है, जबकि दो दो बार C P F, E P S ninety five pensioners के फेवर में जो है सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया हुआ है, अपेक्स कोर्ट ने जो है फैसला दे रखा है, उसके बाद भी कोई भी अब, जो है एक्शन ना ही EPFO द्वारा ना ही मिनिस्ट्री ऑफ लेबर द्वारा लिया गया है। बात आगे बढ़ते हैं। तो आगे अगर हम देखते हैं दोस्तों तो उसमें जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एफ सी आई है, उन्होंने सोशल मीडिया पे लिखा हुआ है, ट्विटर पे लिखा हुआ है कि EPS ninety five pension latest letter from F C I headquarter to central provident fund commissioner. तो ये बता रहे हैं, अपनी बातों को रख रहे हैं कि जो कि इन्फॉर्मेशन जो है लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं सोशल मीडिया के हवाले। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उपेंद्र जी जो है वो EPS साइलेंट मार्च के बारे में यहाँ पर इन्होंने एक वीडियो पोस्ट किया जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो है
हा आला आला चला. हा हो चला. चला. गुरुवार आहे आज हे काय कामाचं घ्या उपास आहे आज घ्या घ्या.
तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से इन्होंने लिखा। इससे पहले मैंने जो आपको वीडियो शेयर किया हुआ था जिसपे कि मैंने आपको दिखाया था फेसबुक पे लोगों के अंदर काफ़ी आक्रोश था, जिसपे वो लोग अपनी रिएक्शंस दे रहे थे, अपनी बातों को रख रहे थे। चूँकि दो दो बार सुप्रीम कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट और एक बार जो है हाई कोर्ट का भी फैसला इस पर आ चुका है। माफ़ी चाहेंगे एक बार केरल हाई कोर्ट का और उसके बाद दिल्ली के सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला इसके ऊपर आया, बट उसके बाद भी EPFO द्वारा और अभी तक कोई भी द्वारा लेबर मिनिस्टर द्वारा संज्ञान नहीं लिया गया है। तो लोगों जो है EPS पेंशनर्स उनके अंदर काफ़ी गुस्सा है इसके लिए। आप देख सकते हैं, मैं आपको आगे दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर भी उपेंद्र जी ने एक जो है यहाँ पर टैग किया हुआ है चौदह घंटे पहले और इन्होंने टैग किया हुआ है, जिसमें इन्होंने किन किन लोगों को टैग किया मैं आपको बता दूं कि नरेंद्र मोदी को टैग किया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं सामने। संतोष गंगवारकर जी को टैग किया गया है, अरुण जेटली को टैग किया गया और प्रकाश जावड़ेकर जी को टैग किया गया है, देवेंद्र फडणवीस जी को टैग किया गया है, इंडिया टुडे ग्रुप को टैग किया गया है, एबीपी न्यूज़ जो है, एनडीटीवी है, डीएनए, बाकी लोगों को टैग किया गया है। पंद्रह चार दो हज़ार उन्नीस को इन्होंने टैग किया हुआ है। आप देख सकते हैं इसमें प्रकाश जावड़ेकर, जैसा कि लोकसभा चुनाव 2014 से पहले ही लोगों को आश्वासन दे रखे थे, हालांकि उसके ऊपर कोई भी जो है आगे बात बढ़ी नहीं सरकार बनने के बाद, जिसकी वजह से लोगों ने उसको टैग किया था। आप देख सकते हैं EPS 95 pension बुलानाडा के जो आंदोलन है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सौ तेरहवां दिन से कंटिन्यूअसली जो है EPS 95 पेंशनर्स हैं अपनी मांगों को लेकर धरने पे बैठे हुए हैं बुलानाडा में। और एक दो दिन की बात नहीं है, 113 दिन, जिसमें कि बिल्कुल शांतिपूर्ण तंग शांतिपूर्ण तरीके से बिल्कुल शालीनता के साथ अपने विरोध को प्रदर्शित प्रदर्शन कर रहे हैं, अपनी बातों को रख रहे हैं, जिसमें उनकी मांग है एक सात हज़ार पाँच सौ pension प्लस डीए, महंगाई भत्ता जो है बाकी चीज़ें उन्हें दी जानी चाहिए एज अ pension. और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर साइलेंट एगिएशन है, साइलेंट जो है E P S ninety five pensioners. और मैं आपको दिखा दूँ तो देखिए साइलेंट एगिएशन का ये है पिक्चर्स उन्होंने शेयर किया हुआ है सोशल मीडिया के हवाले। और अगर मैं टैग पे देखता हूँ तो आप देख सकते हैं कि E P S ninety five pension से रिलेटेड इन्होंने काफ़ी कुछ जो है टैग किया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि India Today, ABP news, D N A, memorandum of demands of N A C E P S ninety five pensioners और मुकुल जो हैं ए आई सी सी और सी एन सी पी के जो लीडर्स हैं, ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के और एन सी पी के लीडर्स हैं, उनको जो है मेमोरेंडम दिया गया। आपको दिखा दें तो आप देख सकते हैं EPS पेंशनर जो है मेमोरेंडम दे रहे हैं। जी हाँ, तो आप देख सकते हैं किस तरह से जो है अपनी बातों को रखी जा रही है, तमाम तरीके से कोशिश की जा रही है E P S ninety five pensioner द्वारा, जैसा कि मैंने आपको दिखा दिया। आगे देखते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसा कि एक सौ बारहवें दिन इन्होंने फिर टैग किया गया है। यहाँ पर नरेंद्र मोदी, संतोष गंगवारकर, अरुण जेटली, प्रकाश जावड़ेकर और देवेंद्र फडणवीस, बाकी चीज़ों को एक सौ बारहवां दिन जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एन एस सी बुलाना में जो यह है संकल्प सभा है, बाकी काफ़ी लोग जो है E P S ninety five pensioners जो है अपनी प्रदर्शन कर रहे हैं शांतिपूर्ण तरीके से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हर दिन अगर आप एक चीज़ नोटिस करें तो हर दिन जो है कुछ चुनिंदा लोगों को जरूर टैग किया जा रहा है। जो पिक्चर्स है जो अपलोड की जा रही है, इसमें नरेंद्र मोदी है, संतोष गंगवारकर, अरुण जेटली, प्रकाश जावड़ेकर जी है, देवेंद्र फडणवीस, बाकी जो मीडिया चैनल्स हैं उनको भी टैग किया जा रहा है।
अब देख सकते हैं जैसा कि एक सौ तीनवां दिन है ये और ये पाँच अप्रैल का है। तो आप जितने भी देखेंगे टैग में टैग में वो लोग सिमिलर हैं, चूँकि अब सरकार की तरफ ध्यान जो है EPS पेंशनर अपनी ध्यान जो है सरकार सरकार को अपनी तरफ ध्यान देने की कोशिश करी जा रही है हर तरीके से अनशन के द्वारा, सोशल मीडिया के द्वारा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर सौवां दिन है EPS ninety five pensioners के द्वारा जो सतत रूप से बिना किसी गैप के उन अपने विरोध को प्रदर्शित कर रहे हैं, अपने धरने पे वो सतत रूप से जो है आशान्वित होके वो अब सतत रूप से लगे हुए हैं। बिल्कुल आप देख सकते हैं जैसा कि यहाँ पर, और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इन्फाइनाइट चेन हैंगर ये सौवां दिन जो है कंप्लीट हुआ था उस दिन का है। यहाँ पर मेमोरेंडम दिया गया है नज़दीकी जिलाधिकारी को। यहाँ पर अट्ठानवा दिन है जैसा कि आप देख सकते हैं। अल्प pension धारकों को E P S ninety five pensioners के दर्द को भी समझिए माननीय जी, लेकिन कहाँ समझेंगे वो दर्द हम लोग झेल रहे हैं। जी हाँ, इन्होंने टैग किया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं चाय वालों का, मोदी जी के टैग के ऊपर इन्होंने रिप्लाई किया हुआ है, चाय वालों का दर्द चाय वाले ही समझ सकते हैं, यही वजह है हमने चाय की खेती करने वाले और चाय उद्योग से जुड़े लोगों को कल्याण के लिए कदम उठाई है। तो उस पर इन्होंने टैग करते हुए लिखा कि अल्प pension धारकों E P S ninety five pensioners के दर्द को भी समझिए। देख सकते हैं आप कि किस तरह से जो है पेंशनर्स जो है अपनी बातों को रख रहे हैं सोशल मीडिया के हवाले भी। मैंने आपको दिखाया था कल फेसबुक के हवाले अपनी बात को सरकार तक पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। साथ साथ आप देख सकते हैं जो है कि ट्विटर के हवाले भी लोग अपनी बात को पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। बढ़ते हैं आगे, अगर देखी जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हर एक दिन का यहाँ पर छियानवेवां दिन का E P S ninety five application और हर एक दिन का आपको देख सकते हैं सोशल मीडिया पे। तो ये जो कि अवेलेबल है ये हम देख सकते हैं, आप भी देख सकते हैं। ये चीज़ मेरा मकसद है कि मैं आपको बता सकूँ कि लोग कितने जो है किस तरह से प्रयास जो है जारी है EPS पेंशनर्स के अपनी मांगों को, किस तरह से संघर्ष सतत रूप से इस इस उम्र में, एक उम्र होती है साठ वर्ष की, उसके बाद भी लोग प्रयासरत जारी है, उनके प्रयास आप देख सकते हैं। जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़े जल्दी जल्दी करके ताकि आप देख सकें। और ये आप देख सकते हैं कि हर एक दिन का एक जो है ट्विटर पे ज़रूर नरेंद्र मोदी, संतोष गंगवार और जेटली प्रकाश जावड़ेकर को टैग किया गया है। चूँकि प्रकाश जावड़ेकर ने पहले भी आश्वासन दिया हुआ था सरकार की तरफ से कि जैसे ही सरकार बनेगी कम से कम तीन हज़ार pension की जाएगी, बट ऐसा कुछ किया नहीं गया, जिसकी वजह से लोग काफ़ी निराशा उन्हें निराश हुए उसके बाद। जैसा कि आप देख सकते हैं आगे बढ़ते हैं, आगे अगर मैं आपको दिखाऊँ कुछ फ़ोटोज़ दिखाता हूँ। बात कर लेते हैं दोस्तों अगर लोगों के जो लोग इन्वॉल्व है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि E P S ninety five pension से अपनी बात जो है सरकार तक पहुंचाने की कोशिश जो है सोशल मीडिया के हवाले कंटिन्यूसली हर एक दिन जो की जा रही है वो देख सकते हैं। जैसे कि उपेंद्र जी हैं यहाँ पर E P S ninety five N A C का मेंबर हैं और इसमें N A C is the national agitation committee fighting sixty two lakhs pensioners of India. तो यहाँ पर देख सकते हैं कमांडर अशोक राज जो प्रेसिडेंट है नेशनल एन ए सी के। यहाँ पर आप देख सकते हैं E P S ninety five, E P S ninety five. तो ये <clears throat> सारे लोग हैं जो कि अपनी बात को, जो E P S ninety five pensioners हैं उनकी बातों को सोशल मीडिया के हवाले जो है बाकी लोगों तक पहुंचा रहे हैं।
आगे बढ़ते हैं, अगर हम देखें तो यहाँ पर लोगों का जो रिएक्शंस है, अगर हम बात कर लेते हैं जो फ़ोटोज़ है जो कि मैंने आपको दिखाया पहले भी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी जो बड़ी तादाद है लोगों की, जिसमें कि E P S ninety five pensioners जो हैं अपनी मांग को रख रहे हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से लोग, जो काफ़ी बड़ी तादाद है, करीब जो है जो हर एक काफ़ी लोग जो है एकत्रित हो रहे हैं जो अपनी मांगों को लेके E P S ninety five pension अपनी pension के के वृद्धि के लिए सरकार से अभी भी आशान्वित हैं और अपने प्रयास को है जो कि काफ़ी शांतिपूर्ण ढंग से सतत रूप से वो प्रयास को अपने जारी रखे हुए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, मैं आपको कुछ और पिक्चर्स दिखाता हूँ, उसके साथ ही वीडियो को ख़त्म करूँगा। मैं आपको दिखाता हूँ आगे। तो आप देख सकते हैं जैसा कि काफ़ी साधारण तरीके से और काफ़ी जो है प्रयासरत होकर अपने प्रयास को जारी रखे हुए हैं। तो दोस्तों वीडियो का दिखाने का उद्देश्य था कि मैं आपको बता सकूँ कि लोग जो है सोशल मीडिया के हवाले भी जो है अपने विरोध को प्रदर्शित कर रहे हैं। इससे पहले मैंने आपको एक वीडियो दिखा दिया था जिसमें लोगों का फेसबुक पे अपने रिएक्शन देखा, और हाँ, इस पिक्चर के माध्यम से मैंने आपको, इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको ट्विटर पे भी लोगों का रिएक्शन दिखाया। हाँ, आने वाले समय में इससे भी जो भी update निकल के आता है हम आपको फिर से इन्फॉर्मेशन लेके आएंगे दोस्तों, सबसे सही सबसे सटीक इन्फॉर्मेशन के साथ हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में। छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी आने वाला update जो है आपसे मिस ना होने पाए। हम यहाँ पर सबसे सही सबसे सटीक इन्फॉर्मेशन लेके आपके लिए लेके आते रहते हैं, ताकि आप हर एक पहलू से हर एक नज़रिए से जो है वाकिफ रहें और समझ सके चीज़ों को। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।